Brain Burst में आप सबका फिर स्वागत। उम्मीद करते हैं कि आपका वीक बहुत अच्छा बीता होगा। आज बहुत इम्पॉर्टेंट इशू पे हम बात करने जा रहे हैं। आप अपने दोस्तों मित्रों को बता दें, क्योंकि ये वो टॉपिक है जो हर एक के दिल में बैठा हुआ है। हर कोई आदमी ये चाहता है कि मैं कैसे immigration लेके कनाडा पहुंचूं। हम आपको पिछले कई महीनों से lytoimmigration की इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, लेकिन आज हमने lytoimmigration से एक बहुत ही उनके जाने पहचाने हस्ती को यहाँ पर बुलाया ताकि हम उनसे लाइव बात कर सकें और आप उनसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि ये कैसे होगा या कैसे नहीं होगा। immigration कनाडा की इस वक्त बहुत आसान है। अगर मैं ये कहूँ कि दुनिया में अगर कहीं immigration सबसे ज़्यादा आसान है तो वो कनाडा है। तो आप आज लाइटो प्रोग्राम वालों के साथ हम बैठ के बातचीत करेंगे। आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, आप अपने दोस्तों मित्रों को बता दो कि वो टीवी को ऑन कर लें। आज हम कनेडियन immigration के बारे में जितने भी सवाल हैं उन सब का कोशिश करेंगे कि जवाब हम ले सकें सैनी साहब से। सबसे पहले इस प्रोग्राम में वेलकम करते हैं सैनी साहब का। जनाब आपका बहुत बहुत विशाल जी धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद जी, आपने मेरे को अपने प्रोग्राम में बुलाया। आप बड़ा हमसे प्यार करते हैं और हमें भी बड़ा अच्छा लगता है आप जब एडवर्टाइज़ करते हैं, आपके श्रोता लोग हमें हमसे राब्ता करते हैं, हमसे बात करते हैं, तो हम उनको बड़ी अच्छी तरीके से गाइड करते हैं to the best of our knowledge. तो I thank all of the viewers to contact us, uh, who has been contacting us in the past also and in future also. We'll be glad to serve you.
सबसे पहले विशाल जी बात करते हैं कि कनाडा का immigration का जो बेसिकली एक बहुत बड़ा स्ट्रक्चर है, उस स्ट्रक्चर को आप कैसे समझते हैं? हैं? क्या मेरा ये जो बयान है कि कनाडा की immigration जो है वो दुनिया के जो कंट्रीज़ हैं उसमें से वन ऑफ द ईजीएस्ट है, तो आप ज़रा पहले इसके बारे में जनरल इन्फॉर्मेशन दे दें।
जी। जी जी। डॉक्टर साहब, कनाडा immigration एक पॉइंट बेस्ड सिस्टम immigration है।
अगर आपके उतने पॉइंट्स बन जाते हैं तो कनाडा आपको इनवाइट कर लेता है परमानेंट रेजिडेंसी देने के लिए।
ये तो हुआ बाहर कंट्री से।
बाहर कंट्री से कि you have to make up to those points when you qualify आपके उतने पॉइंट्स बन जाते हैं और आपको परमानेंट रेजिडेंसी मिल जाती है और आप यहाँ लैंड करते हो as a permanent resident.
Right
उसमें कई स्टेप्स हैं। तो परमानेंट रेजिडेंसी वीज़ा है, टेम्पररी रेजिडेंट वीज़ा है, तो ऐसे दो बेसिक स्टेप्स हैं इसमें। एक स्टेप ये होता है कि आप इस कंट्री में आते हैं on a work permit और यहाँ आके आप काम करते हैं।
right
काम करने के बाद आप एलिजिबल होते हैं, उस प्रोग्राम को क्वालिफाई करते हैं। डिफरेंट प्रोग्राम्स होते हैं, हर प्रोविंस के अपने अपने प्रोग्राम्स होते हैं। हम इन प्रोग्राम्स को बोलते हैं प्रोविंस नॉमिनी प्रोग्राम।
या
तो आप इन प्रोग्राम्स में आते हो, एक साल काम करने के बाद आप क्वालिफाई करते हो अपनी पीएनपी के लिए। पीएनपी के बाद फिर आपकी परमानेंट रेजिडेंसी हो जाती है वाइल डूइंग योर जॉब. एक प्रोग्राम होता है जो कि आप सीधा एक्सप्रेस एंट्री में आते हो, आप पीएनपी के थ्रू नहीं आते, आप सीधा एक्सप्रेस एंट्री में आते हो। एक प्रोग्राम वो होता है, उस प्रोग्राम में आप क्या होता है कि आप यहाँ land he first day as a permanent resident करते हो और आप फिर अपना काम प्रोसीड करते हो उस कंपनी के साथ।
ज़रा इसको एक्सप्लेन करिए कि कैसे ये प्रोग्राम कैसे है।
जैसे एक्सप्रेस एंट्री में एक ड्रॉ सिस्टम रहता है जिसका आज का कट ऑफ 480 और 500 के बीच में रहता है। तो ये चार फैक्टर्स हैं जो कि ये पॉइंट्स बनाते हैं आपके। तो चार फैक्टर्स में एक तो आपका फैक्टर एज का हो गया, आपको एज के पॉइंट्स मिलते हैं। एज में भी अगर आप 25 साल की उम्र में से लेके 45 इयर्स तक ही पॉइंट्स मिलते हैं, उसके बाद आपको पॉइंट्स ज़ीरो हो जाते हैं। सबसे ज़्यादा पॉइंट्स आपको मिलते हैं if you are at the age of 25 and they start reducing till you get 45। तो एक फैक्टर है एज, सेकंड फैक्टर है आपकी एजुकेशन, कि आप कितने एजुकेटेड हैं, आपने प्लस टू कर रखी है, आपने बैचलर्स कर रखी है, आपने मास्टर्स कर रखी है, आपने पीएचडी कर रखी है। तो जैसे जैसे आपकी एजुकेशन बढ़ती है आपके पॉइंट्स बढ़ते हैं। तो दूसरा फैक्टर आपका हो गया।
ये हो गया।
थर्ड फैक्टर हो गया आपका एक्सपीरियंस, कि आप कहाँ काम कर रहे हो, कौन सी जॉब कर रहे हो, कितने साल से कर रहे हो, और आपका टू प्रूव योर जॉब आपके पास आपकी इनकम टैक्स रिटर्न्स हैं एनुअल, आपके बैंक स्टेटमेंट्स हैं आपके पास टू प्रूव कि देखो ये मैं काम कर रहा था। तो थर्ड फैक्टर आपका आपका एक्सपीरियंस हो गया।
फोर्थ फैक्टर जो इन कंट्रीज़ में बड़ा इंपॉर्टेंट है वो है इंग्लिश प्रोफिशिएंसी। तो आपको आइल्स का पेपर देना पड़ता है, आइलेट्स जर्नल का, हर किसी को, तो आपको उसके पॉइंट्स मिलते हैं।
हर एक को।
तो इन चारों के पॉइंट्स टोटल अगर होने के बाद आपके पॉइंट्स 480 बन जाते हैं तो आप सीधा एक्सप्रेस एंट्री के थ्रू यहाँ पे लैंड करते हो as a permanent resident within a span of four to six months.
वाह, क्या बात है।
तो ये एक्सप्रेस एंट्री प्रोग्राम है। दूसरा प्रोग्राम है कि आपके पॉइंट्स इतने नहीं बन रहे हैं तो देन आप फिर आते हो प्रोविंस नॉमिनी प्रोग्राम के थ्रू। प्रोविंस नॉमिनी प्रोग्राम जो होता है वो आपको नॉमिनेट करती है वो प्रोविंस, जैसे मान लो आप एल्बर्टा में हो, एल्बर्टा गवर्नमेंट कहती है कि अगर रिटेल स्टोर या एक कारपेंटर या एक कुक फ़ूड इंडस्ट्री में आप अगर काम करते हो तो हम आपको नॉमिनेट करते हैं।
राइट।
नॉमिनेशन का मतलब है you get 600 points. तो जब आपको 600 पॉइंट्स मिल जाते हैं, कट ऑफ है 480, तो ऑटोमेटिकली आप फिर आपकी परमानेंट रेजिडेंसी हो जाती है।
ये रिक्वायरमेंट जो उस प्रोविंस की है वो अपनी रिक्वायरमेंटें बताते हैं कि हमें इस किस्म के लोग चाहिए, हमें इलेक्ट्रीशियंस चाहिए, हमें कुक चाहिए और या हमें वेल्डर चाहिए।
वो प्रोविंस टू प्रोविंस है।
ये ये ऐसी रिक्वायरमेंट है जो आती हैं उनकी तरफ से।
हर प्रोविंस का अपना प्रोग्राम है, अपनी रिक्वायरमेंट है।
तो हर प्रोविंस वालों में जब आप सेलेक्ट होते हो तो आपको उस प्रोविंस में जाके काम करना पड़ता है।
जी, उसी एम्प्लॉयर जो आपको सिलेक्ट करता है आपको उस एम्प्लॉयर के यहाँ ही जाके काम करना होता है, क्योंकि उसके बदौलत ही आप आ रहे हो।
हम्म,
तो ये पीएनपी प्रोग्राम होता है।
अच्छा,
एक प्रोग्राम होता है कि आप स्टूडेंट हो और आप यहाँ आना चाहते हो, तो वो स्टूडेंट कैटेगरी है कि आप as a student you come here.
राइट,
Her province में अलग अलग स्कूल कॉलेजेस हैं, तो आप उनमें एडमिशन लेते हो, एडमिशन के बेस पे आप कनाडा आते हो और उसमें कनाडा ने ऐसा एक लॉ बना रखा है कि अगर आप एक साल की यहाँ की स्टडी लेते हो, वन ईयर इन कनाडा आप पढ़ने आते हो, तो आपको वन ईयर के बाद वन ईयर का ओपन वर्क परमिट मिलता है।
वाह।
अब उस ओपन वर्क परमिट में बच्चे काम करते हैं और वो एलिजिबल हो जाते हैं पीआर के लिए, तो वो यहाँ सेटल हो जाते हैं, जॉब भी मिल जाती है उनको और वो सेटल भी हो जाते हैं।
पर यहाँ तो लाखों स्टूडेंट्स आए हुए हैं।
तो सभी बच्चे वर्क परमिट लेने के बाद ही सेटल होते हैं।
लेकिन यहाँ पर आने के लिए उनको आइल्स करनी पड़ती है।
जी, जो स्टूडेंट्स आते हैं, ये जो आइल्स करते हैं उसको हम बोलते हैं आइल्स एकेडमिक।
अच्छा।
दो किस्म की आइलेट्स होती है, एक होती है एकेडमिक कि आपने पढ़ने जाना है कनाडा, बाकी स्टूडेंट्स के अलावा जो भी आते हैं वो आइल्स जर्नल करते हैं।
राइट।
तो ये दो किस्म की आइल्स होती हैं।
जो स्टूडेंट की आइल्स हैं वो आ, मतलब जो है छः तक भी चलती है और जो दूसरी है उसमें सात आठ जाना पड़ता है।
नहीं, ऐसा नहीं है, it's just a myth, ऐसा नहीं है। But students particular, because government ये चाहती है कि जो स्टूडेंट आ रहा है उसकी इंग्लिश प्रोफिशिएंसी अच्छी हो, ताकि वो यहाँ आके he can learn well, he can understand to the teacher, he can speak, he can correspond. तो आइल्स एकेडमिक में जो रिक्वायरमेंट है वो 6.5 मिनिमम रहती है कि आपको कम से कम साढ़े छः बैंड होने चाहिए, टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन में एटलीस्ट 60 परसेंट मार्क्स होने चाहिए, तब आपको एडमिशन मिल जाता है और वीज़ा भी मिल जाता है।
पर मैं तो ऐसे स्टूडेंट जानता हूँ जिनकी आइल सिर्फ सिक्स ही है।
डिपेंड करता है कॉलेज टू कॉलेज और कॉलेज के पास कितनी वेटिंग लिस्ट है। तो अगर कॉलेज के पास मान लो 500 सीट है और 400 बच्चों की एप्लीकेशन आई हुई है तो वो फिर मेरिट नीचे आ जाती है, तो वो सिक्स भी ले लेते हैं, पर सिक्स से नीचे नहीं है। चार मॉड्यूल्स होते हैं आइल्स में, तो एक मॉड्यूल में अगर सिक्स हो और बाकियों में साढ़े छः हो तो इट्स वेरी गुड.
राइट।
अगर किसी मॉड्यूल में कम है, छः से कम है, तो आपकी एडमिशन नहीं होती है।
हम बात कर रहे हैं सैनी साहब के साथ जो आपको इमिग्रेशन के बारे में बता रहे हैं। इनका lytoimmigration जो यहाँ पर हम आपको इन्फॉर्मेशन देते रहते हैं उसका भी टेलीफोन मेरे पास आएगा तो मैं आपको बताता हूँ कि ये बहुत ज़रूरी है कि आप अंडरस्टैंड करें। आप इनको जब भी कांटेक्ट करना चाहें one three zero six six one two double two double three WhatsApp पे आप इनको कांटेक्ट कर सकते हैं। आप कोई भी इंफॉर्मेशन लेना चाहें ये आपसे कोई पैसा चार्ज नहीं करते। They talk to you. Sometimes मैंने तो यहाँ तक सुना है कि कई लोगों ने इनके साथ घंटा घंटा भी बात की है, लेकिन बीस और आधे बीस मिनट में आधे घंटे में ये आपको सब कुछ समझा देते हैं आप किस तरीके से यहाँ पर आ सकते हैं। अब बात करते हैं विशाल जी बिजनेस पे जो आना चाहते हैं।
जी।
अभी मैं चल के जो आपने बताए हैं उनके ऊपर और सवाल मैं आपको करूंगा, लेकिन अभी बात करते हैं कि जो लोग बिजनेस यहाँ पर आके शुरू करना चाहते हैं, इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, वो कितनी होनी चाहिए?
जी जी। जी।
आज की डेट में एक बड़ा अच्छा प्रोग्राम कनाडा ने स्टार्ट किया, वो है स्टार्टअप वीज़ा।
अच्छा।
तो स्टार्टअप क्या है कि आप एक इंक्यूबेटर होता है, उनके पास स्टार्टअप प्लान्स होते हैं। आप यहाँ आते हो, उनके प्लान्स यूज़ करके आप बिजनेस स्टार्ट कर लेते हो। एक तो ये है।
लेकिन वो प्लान में कोई इनकम कोई पैसा तो होता होगा ना कि आप यहाँ पे इतने इन्वेस्ट करें।
हाँ हाँ, वो दो तरीके होते हैं उसमें। एक तो आपके पास कोई अपना प्लान है बैक होम, आप यहाँ आके उस प्लान को एक्सप्लोर कर सकते हो और आप उसमें आ सकते हो। एक तो ये प्रोग्राम होता है। एक होता है कि यहाँ के जो स्टार्टअप्स हैं, यहाँ के इंक्यूबेटर्स हैं, उनके पास एक स्टार्टअप्स होते हैं, आइडियाज़ होते हैं। आप उन आइडियाज़ में आके देन वो डिपेंड करता है स्टार्टअप्स में कौन-कौन से स्टार्टअप्स हैं और उस हिसाब से फिर उसमें कितना कितनी इन्वेस्टमेंट है वो शुरू हो जाता है कि आप ये स्टार्टअप है, ये हंड्रेड थाउजेंड का है, ये करेंगे तो टू हंड्रेड थाउजेंड का है, ये करेंगे थ्री हंड्रेड थाउजेंड का है। तो वो फिर कैटेगरी बाद में बनती है। एक प्रोग्राम है जिसको हम बोलते हैं इन्वेस्टमेंट कैटेगरी। इन्वेस्टमेंट कैटेगरी में गवर्नमेंट वेरी करती रहती है। जैसे अब ओंटारियो में अगर आप ओंटारियो जीटीए के अंदर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो कम से कम हाफ अ मिलियन डॉलर आपको चाहिए इन्वेस्ट करने के लिए। और अगर आप आउटसाइड जीटीए करते हो तो आप से हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स पे भी इन्वेस्ट करके आप यहाँ पे आ सकते हो
किसी छोटे शहर में या किसी और जगह पे।
छोटे शहर में, which is in a remote place, तो वहाँ पे आ सकते हो।
right
पर उसकी एलिजिबिलिटी के लिए आ, आपका बैक होम एक्सपीरियंस होना उस ट्रेड में या बिजनेस में होना ज़रूरी है।
Right Right
That is more important. तो इसके लिए मैं ये सजेस्ट करूँगा आपके व्यूअर्स को कि आप हमसे राब्ता करें, आप अपनी इंफॉर्मेशन हमसे भेजें, हम आपको गाइड करेंगे कि आपके लिए कौन सा प्रोग्राम बेस्ट सूटेड है। तो this is my advice to all of your listeners कि आप हमसे राब्ता कर लें तो हम आपको गाइड करेंगे कि किस चीज़ में।
आप अपना फ़ोन मैं तो हम तो बताते रहते हैं, आप अपने मुंह से फ़ोन बता दीजिए।
हाँ हाँ, हमारा फ़ोन नंबर है three zero six six one two double two double three. आप इसके पहले जो कनाडा का कोड है वो आप ज़रूर ऐड कर लें,
मतलब वन सिर्फ,
प्लस वन ऐड कर लें आप।
हाँ
एंड उसके बाद मेरा टेलीफोन नंबर है three zero six six one two double two double three.
Right, ऐसे तरीके से वो आपको कांटेक्ट कर सकते हैं।
वो मेरे से आप मेरे को एक व्हाट्सएप डाल दें, मैसेज डाल दें और उसमें आप मेंशन कर दें चार चीज़ें कि आप या तो रिज्यूमे भेज दें आप अपना, या आप अपनी एज, अपनी एजुकेशन, अपना एक्सपीरियंस मेंशन कर दें और मैं आपको स्पेशल टाइम दूंगा और फिर हम आपसे गुफ्तगू करके आपकी जो भी क्वेरीज होगी उसको सॉल्व करेंगे और we'll give you the best solution.
मैं अपने जितने भी दर्शक हैं उनको बता दूं कि अभी तो हम सिर्फ जनरल बात कर रहे हैं, मेन बात कर रहे हैं कि एग्जैक्टली कैसे आप कनाडा में आ सकते हैं। और उसके बाद फिर ये इन्होंने पॉइंट्स बताए हैं, उसको हम इनसे एक्सप्लेन करके पूछेंगे, फिर मैं सवाल करूंगा और ये एक्सप्लेन करेंगे। एक बहुत बड़ा यहाँ पर प्रोग्राम है एल एम आई ए। वो ये होता है कि यहाँ उनको जॉब लेटर जो है वो लेके आए। तो इसके बारे में ज़रा बताइए कि जॉब लेटर जो है वहाँ हिंदुस्तान में बैठे लोग कैसे ले सकते हैं। मैंने सुना है कि काफ़ी लोग आप जैसे जो हैं वो हेल्प भी कर सकते हैं।
उसमें डॉक्टर साहब क्या होता है कि जहाँ पे जॉब पोर्टल्स हैं गवर्नमेंट के, जॉब बैंक्स हैं, जहाँ पे आपकी एम्प्लॉयर्स जो हैं कनाडा के, उन्होंने अपनी एडवर्टाइजमेंट डाल रखी होती है। जैसे मान लो किसी को प्लम्बर चाहिए तो उसने जॉब बैंक कनाडा में अपनी एडवर्टाइजमेंट चला रखी होती है कि मेरे को भाई दो प्लम्बर्स चाहिए या तीन कारपेंटर्स चाहिए।
राइट हाँ।
एक एग्जांपल दे रहा हूँ, जैसे ट्रक ड्राइवर्स को ट्रकिंग ट्रक ट्रकिंग कंपनी को ट्रक ड्राइवर्स चाहिए, किसी गैस स्टेशन वाला है उसको मैनेज करने के लिए आदमी चाहिए, रिटेल स्टोर वाला बंदा चाहिए। तो ऐसे यहाँ के जो एम्प्लॉयर्स हैं वो अपनी एडवर्टाइजमेंट करते हैं in the job bank.
Right
तो आप उन जॉब बैंक्स को देखो, जॉब बैंक्स को देख के उन जॉब बैंक्स में आप फिर अप्लाई करते हो।
राइट
तो एम्प्लॉयर जो है वो उसके पास रिज्यूमेस आ जाते हैं, वो इन रिज्यूमेस को फ़िल्टर करता है, आपकी इंटरव्यू लेता है।
राइट
अब जब उनको लगे कि यस ये बंदा मेरे लिए सूटेबल है, फिर जो एम्प्लॉयर है वो अप्लाई कर देता है लेबर मार्केट इम्पैक्ट असेसमेंट के लिए। एलएमआई का फुल फॉर्म ये है।
राइट
तो लेबर मार्केट फिर असेस करती है, देखती है कि कनाडा में ऐसा कोई आदमी नहीं अवेलेबल हुआ, उनको ऐसा कारपेंटर नहीं मिल पाया। जब when they are sure of it कि उनको कोई भी नहीं मिला सारे कनाडा में, तो वह जो ईएसडीसी बोलते हैं वो आपको एक एलएमआई, पॉजिटिव एलएमआई इशू कर देती है।
जैसे शॉर्टेज है, फॉर एग्जांपल यहाँ तीस से चालीस हज़ार ड्राइवरों की शॉर्टेज है आजकल के ज़माने में। मैंने ये सुना है कि जो इंडिया का एक्सपीरियंस है वो यहाँ पर काउंट नहीं होता, लेकिन अगर आपने दुबई में या अरब किसी कंट्री में ट्रक चलाए हुए हैं तो वो काउंट हो जाता है, वो डायरेक्टली यहाँ पर आ सकते हैं अगर उनको जॉब मिल जाए। Is that true?
Ji, drivers की काफ़ी शॉर्टेज है यहाँ पे, और ये जो ड्राइविंग ड्राइवर्स हैं ये इंडिया से इसलिए नहीं आ पाते हैं क्योंकि इनका जो लाइसेंस है, they are used to of driving left hand drive. हाँ, इंडिया में जो सिस्टम है वो डिफरेंट है, यहाँ पे उल्टा है स्टीयरिंग।
राइट. और ट्रक भी उतने लंबे नहीं है अब तो, खैर मैंने देखा है शुरू हो गए हैं।
अब तो शुरू हो गए हैं, बट मेन बात है कि आपका जो स्टीयरिंग है वो इंडिया के स्टीयरिंग से उल्टा है, तो आप चलाते भी यहाँ से डिफरेंट हो।
हाँ, लेकिन फिर भी।
So to avoid any unforeseen तो इन्होंने ये avoid they bringing people from India और इवन फ्रॉम पाकिस्तान।
Right.
बट अगर आप दुबई जाते हो, दुबई में वैसा ही सिस्टम है जैसा कि कनाडा में है। तो government of Canada Middle East में जितना भी सिस्टम है दैट इज़ लाइक कनाडा.
Dubai आप Dubai Abu Dhabi सब जितना
तो कनाडा के जो कंपनीज हैं they prefer to bring people from Dubai.
Right.
वो आते ही काम शुरू कर देते हैं। तो उनको भी ये होता है कि ज़्यादा देर फ्री नहीं बैठे, इमीडिएट आके एक एग्ज़ाम देना पड़ता है सिर्फ उनको रोड टेस्ट का, बस, और उनका लाइसेंस चेंज हो जाता है।
वो रोड टेस्ट का।
दुबई का लाइसेंस आपका या मिडल ईस्ट का लाइसेंस वो यहाँ आके कन्वर्ट हो जाता है, जो कि इंडिया से अगर आप आते हो, इंडिया पाकिस्तान से, वो नहीं कन्वर्ट हो पाता है।
राइट राइट। अब ये तो हो गया एल एम आई ए। और कौन सा ऐसा तरीका है? फॉर एग्जांपल एक तो मैरिज का तो शुरू से ही है, कोई ऐसी बात नहीं कि अगर मैरिज कोई करा ले कनेडियन पीआर से या सिटीज़न से, वो तो आ जाते हैं। लेकिन आजकल मैरिज के मामले में भी मैंने सुना है कि वहाँ पर काफ़ी लोग शकों की निगाह से देखते हैं एम्बेसियों वाले, और मैंने कई ऐसे लोग देखे हैं जिनकी रियल मैरिजेज हैं, फिर भी उन्होंने उनको वीज़ा नहीं दिया। ये जो प्रॉब्लम है, इसमें जो इमिग्रेशन के यहाँ पर कंसल्टेंट आप जैसे, वो क्या हेल्प कर सकते हैं?
डॉक्टर साहब, आप यहाँ परमानेंट रेजिडेंट हो जाते हो, एक स्टूडेंट आता है यहाँ पे पीआर हो जाता है, फिर ऑब्वियसली घर वाले उसकी शादी कर देते हैं, ते he has all the right कि वो अपनी वाइफ को यहाँ बुला सकता है अंडर स्पाउजल वीज़ा।
राइट राइट।
तो उसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, 99% प्रॉब्लम नहीं होती है। हुआ क्या इन द पास्ट, जो इमिग्रेशन है दे फाइंड आउट कि लोगों ने मैरिज ऑफ कन्वीनियंस किया, विच इज़ इलीगल, कि आपने किसी को यहाँ लाने के लिए शादी की और आपने उनको यहाँ सेटल करवाया, फिर डिवोर्स कर दिया। तो ऐसे केसेस जब गवर्नमेंट के बाद आए, गवर्नमेंट ऑफ कनाडा इमिग्रेशन के पास जब आए, तो दे फेल्ट सस्पिशियस, तो इसलिए वो फाइल्स को ज़्यादा थ्रेड बेयर करके देखते हैं। uh, हम वी हेल्प देम, इसमें इट्स अ वेरी लेजिटिमेट चीज़ें होती हैं, आपके मैरिज सर्टिफिकेट्स, आपकी शादियों की फ़ोटोएँ होती हैं, आपके पेरेंट्स होते हैं, तो ऐसा बहुत कम वी फाइंड आउट कि ऐसी प्रॉब्लम्स आती हैं, पर आती हैं तो वी अपील और हम सक्सेसफुल हो जाते हैं उसमें।
ऐसा नहीं है कि अगर वो वहाँ पर फॉर्म भरने से पहले आपसे पूरी सलाह ले लें कि फॉर्म कैसे ठीक ढंग से भरना है, तो that that will save a lot of हाँ जी एम्बेरसमेंट।
yes yes देखो जी, हमारा काम ही ये है, आ, हम कैनेडियन रेगुलेटेड immigrationconsultants हैं, तो हमें कनाडा के लॉस पता है, तो अगर कोई ऐसा बच्चा जिसने शादी करवानी है और इंडिया जाना है, वो हमसे जाने से पहले राब्ता कर ले, हम उसको गाइड कर देते हैं कि इस तरह इस तरह इस तरह आप स्टेप्स करोगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी।
हाँ। Right.
So we are meant for that. हमारा काम ही ये है कि गाइड करना और लोगों को किसी फ्रॉड से भी अगर हो तो बचाना, you know, तो that is our job. तो कोई भी है हमसे राब्ता करे तो हम उनको पहले ही गाइड कर देंगे सो that उनको प्रॉब्लम ना आए।
फ़ोन आप अगर कोई भी आपको कांटेक्ट करना चाहे, हम तो बताते ही रहते हैं फ़ोन फ़ोन आप एक बार फिर बता दीजिए।
जी। जी, हमारा नंबर है plus one three zero six six one two double two double three.
तीन सौ छः छः सौ बारह बाईस तैंतीस। आप इनको मैसेज भी कर सकते हैं व्हाट्सएप पे और इनसे टाइम लेके इनसे बात भी कर सकते हैं। बात करने के कोई चार्जेस नहीं हैं, लेकिन अगर और कोई आप सर्विसेज लेना चाहते हैं तो बहुत ही रीज़नेबल ये हमारे सैनी साहब हैं और lytoimmigration वाले सारे बहुत रीज़नेबल आप आपके साथ चार्जेस करते हैं। तो आप इनको कांटेक्ट करिए। अगर आप कोई क्वेश्चन इनसे पूछना चाहते हैं तो अब टाइम है कि आप अपने जो क्वेश्चंस हैं, अगर आप इंटरेस्टेड हैं, आज मैं समझता हूँ कि आज का टॉपिक जो है ये दोबारा शायद कभी हम डिस्कस ना करें। आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है आप सबके लिए, क्योंकि आप लोग सारे इच्छुक हैं कि हम बाहर फॉरेन कंट्री में जाएं। अब फॉरेन कंट्री में बहुत ऐसे लोग हैं जो घूम आए होंगे, जिनके पास पैसे हैं, वो दुनिया में कहीं भी घूम सकते हैं। लेकिन अगर आप कनाडा में आना चाहते हैं और आपकी इच्छा है कि आप इस कंट्री में आके सेटल हों, तो फिर बहुत ज़रूरी है कि आप किसी एक्सपर्ट से बात करें, उनसे पूछें किस तरीके से आप यहाँ पर आ सकते हैं, और उसमें lytoimmigration आपको बहुत हेल्प कर सकता है। आप इनको कांटेक्ट करिए, इनके नंबर के ऊपर आप इनको व्हाट्सएप पे मैसेज भेज सकते हैं, फिर ये आपसे बात भी कर सकते हैं। तो ये इम्पॉर्टेंट चीज़ है। अगर आप कोई क्वेश्चन इस वक्त इनसे आप पूछना चाहते हैं, अगर आपकी इच्छा है, अगर कोई आपका क्वेश्चन आया तो कोशिश करेंगे हम आपको ज़रूर उसकी रिप्लाई जो है वो देने की कोशिश करें। सैनी साहब, ये जो वर्क परमिट है ये आ, के लिए लोगों को आपने जैसे बताया कि यहाँ का सिस्टम है, हर प्रोविंस का अपना अलग अलग, और वो वहाँ पर उस सिस्टम में अगर आप अप्लाई करें तो वर्क परमिट मिल सकता है। वो जब जॉब डालते हैं तो उस वक़्त उस जॉब की तो वैसे ही शॉर्टेज होती है, जैसे कि मुझे पता है कि जैसे ट्रक ड्राइवरों की तो शॉर्टेज है ही है, that goes without saying. Then there are other, मैं आजकल ये समझता हूँ इवन ब्रिक जो लगाने वाले हैं घरों में, उनकी बड़ी शॉर्टेज है। हाँ जी, ऐसे ही इलेक्ट्रीशियंस की शॉर्टेज है, कारपेंटर की शॉर्टेजेस है। तो ये जो सारी शॉर्टेजेस हैं, ये अगर आपको कोई फ़ोन करे तो आप उनकी किस तरीके से हेल्प कर सकते हैं?
डॉक्टर साहब, इस कंट्री में स्किल्ड लोगों की बड़ी ज़रूरत है।
हम्म।
जैसे आपने एक्सप्लेन किया, कारपेंटर्स हुए, कंस्ट्रक्शन में हुए, कोई प्लम्बिंग में हुआ, इलेक्ट्रिशियन हुआ, प्लास्टर के लिए हुआ, फ्लोरिंग के लिए हुआ, इन लोगों की यहाँ काफ़ी ज़रूरत है। तो इसके लिए डिफरेंट प्रोविंसेस के पास डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्राम्स होते हैं।
राइट।
मान लो प्रोविंस ऑफ ओंटारियो बोलता है कि हमारे यहाँ वेल्डर्स की शॉर्टेज है, तो ओंटारियो की गवर्नमेंट ने एक जॉब बैंक बना के रखा हुआ है, जॉब पोर्टल होता है, जिसमें जिन लोगों को वेल्डर्स की ज़रूरत है वो अपनी कंपनी की डिटेल्स देकर वो एडवर्टाइजमेंट चलाते हैं।
राइट। राइट।
तो हम इनको हेल्प कर देते हैं बताने के लिए कि ये ये कंपनीज हैं जो कि जिनको ये लोगों की ज़रूरत है। फिर we get them interviewed. अगर उनको वो पसंद आता है, एम्प्लॉय पसंद आता है, तो क्लाइंट की हम जो प्रोसेसिंग है वो हम लोग कर देते हैं उसमें।
ये जो एक्सपीरियंस है, फॉर एग्जांपल ब्रिक लगाने वालों का या इलेक्ट्रीशियंस का, ये कितना एक्सपीरियंस होना चाहिए बैक होम, और प्रूफ को जो है वो बाकायदा करना चाहिए कि मैं बाकायदा इस फील्ड में काम करता हूँ।
अभी गवर्नमेंट ऑफ कनाडा बड़ी लिबरल हो गई है इसमें। तो उन्होंने क्या किया कि दो कैटेगरीज बना दी हैं, एक लो स्किल, एक medium skill.
Right.
Low skill हो गया जैसे कि आप एक किचन में हेल्पर हो
राइट।
या आप किसी रेस्टोरेंट में सर्वर हो, as a sort of a waiter हो, तो ये लो स्किल है।
राइट।
इसके लिए उन्होंने सिर्फ एक्सपीरियंस वन ईयर का कर दिया है बैक होम।
रियली?
यस, कि अगर आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस है लो स्किल में तो आप एलिजिबल हो कि आप अप्लाई कर सकते हो कनाडा आने के लिए अपने वर्क परमिट के लिए।
ये तो कमाल है।
अच्छा, अगर आप जी वो क्राइटेरिया मीट करने पड़ेंगे सारे, पर उसमें इंग्लिश का लेवल कम है।
लेकिन उसको इंग्लिश आनी चाहिए। अच्छा।
जैसे आप लो स्किल में हो तो साढ़े चार पाँच बैंड चल जाते हैं, मीडियम स्किल हो तो साढ़े पाँच और साढ़े पाँच बैंड पे चल जाता है, साढ़े चार से साढ़े पाँच।
चल जाते छः।
अगर आप सुपरवाइज़र लेवल हो तो फिर वो छः का लेवल है। तो इस तरह कैटेगरीज है।
राइट।
तो We can help आपके क्लाइंट्स जो भी इंटरेस्टेड हों, इच्छुक लोग हों, तो अपनी प्रोफाइल हमसे शेयर कर लें अब और हम उनको पूरा गाइड कर सकते हैं कि वो कौन सी प्रोविंस में उनकी वर्क परमिट उनका हो सकता है एंड हम पूरी उनकी हेल्प कर सकते हैं, हमसे राब्ता कर लें।
विशाल जी, वो तो सामने इस वक्त दर्शक जो हैं वो सुन रहे हैं और वो आपको कांटेक्ट भी आगे भी करते हैं, आप और भी करेंगे जिस तरीके से आप इंफॉर्मेशन दे रहे हैं।
जी जी। जी। जी जी।
मैं अपने दर्शकों को बता दूं कि ले लीजिए, ये क्वेश्चन आया, how long the process usually takes. हाँ जी, ये हमारे गेमल साहब ने
अ, दो चीज़ें हैं जी, अगर आप एक्सप्रेस एंट्री के थ्रू आते हो, डायरेक्ट आपका स्कोर बन जाता है, तो it takes about four to six months to get you a permanent residency. जिस कंट्री में भी आप बैठे हो, आप यहाँ लैंड करोगे एज ए परमानेंट रेजिडेंट। अगर आप पीएनपी के थ्रू जाते हो तो it takes about three to four months additional than that.
ये पीएनपी ज़रा एक्सप्लेन कर दीजिए।
पीएनपी क्या है कि आपके आप डायरेक्ट एक्सप्रेस एंट्री में नहीं आ पा रहे हो, आप फिर पीएनपी के थ्रू आते हो। पीएनपी आपको एडिशनल पॉइंट्स देता है, तो पीएनपी प्रोविंस अपनी असेसमेंट करता है और आपको नॉमिनेट करता है।
राइट।
तो वो minimum three to four months वो ले लेते हैं अपनी असेसमेंट करने के लिए।
राइट।
जब उनको लगता है कि ये ठीक है और उसके बाद वो आपको नॉमिनेट कर लेते हैं। After nomination it takes another four to six months to come here. तो टोटल वन ईयर का प्रोग्राम ये आप लेके चलो, साल सवा साल के अंदर अंदर आप यहाँ आ जाते हो पीएनपी प्रोग्राम में भी।
मैं आपको ये बता दूं कि हमारे कनाडा में दस प्रोविंसेस हैं, जैसे हिंदुस्तान में थर्टी नाइन है, यहाँ पर दस प्रोविंसेस हैं, नहीं ट्वेंटी नाइन है हिंदुस्तान में, यहाँ पर दस प्रोविंसेस हैं और तीन यूनियन टेरिटरीज, क्योंकि हम हिंदुस्तान में उनको यूनियन टेरिटरीज कहते हैं, तो यहाँ पर तीन यूनियन टेरिटरीज हैं। आप जब यहाँ पर आएँ तो ये समझ लीजिए कि आपको कम से कम दो साल से तीन साल तक उस प्रोविंस में काम करना पड़ेगा जहाँ पर आपको जॉब मिलेगा। उसके लिए आप इनको ज़रूर कांटेक्ट करिए। ये कि ये प्रोग्राम इतना एजुकेशनल है, आज मैं ये समझता था कि हम ऐड देते हैं, लेकिन आज जब डायरेक्टली हम उनसे बात कर रहे हैं, सिर्फ आपको ये बताने के लिए कि आप हमेशा ये पूछते हैं, मैं जब भी इंडिया जाता हूँ तो हर आदमी ये कहता है जी मैं कैसे कनाडा आ सकता हूँ। तो हम आपको ये बता रहे हैं कि आप कनाडा कैसे आ सकते हैं, कितनी बड़ी कैटेगरीज हैं और किस तरीके से आप इनको कांटेक्ट करके आसानी से जो है आपका रास्ता खुल सकता है। अब एक बहुत इम्पॉर्टेंट है, हमारे एक सवाल आया मनदीप कौर जी का, Hi, I have completed my studies in Canada, couldn't find any job, can you help me to get jobs?
<laughs> तो आप हमसे
ये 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 कैनेडियन स्टूडेंट का वो यहाँ देख रही हैं।
हाँ तो आप मेरा नंबर लेके मेरे से राब्ता कर लें। हालांकि हम जॉब्स तो we are not placement agency, but हम अपने कॉन्टैक्ट्स में I definitely try to help you and yes हम आपको जॉब दिलवाने की हेल्प ज़रूर कर सकते हैं।
नंबर
आप नंबर नोट कर लें, three zero six
ये screen के ऊपर भी आ, हाँ जी, three zero six.
three zero six six one two double two double three. आप मेरे को एक मैसेज छोड़ दें, अपना नाम छोड़ दें और मैं आपसे राब्ता कर लूँगा और आपको गाइड कर दूँगा।
देखिए कितनी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस आ रहे हैं। अच्छा, हमारे पंजाबी जो हैं वो यहाँ फार्मिंग का बड़ा स्कोप है, तो वो फार्मर जो यहाँ आना चाहते हैं, पहले तो उनके पास कितना पैसा होना चाहिए, कितना एक्सपीरियंस होना चाहिए, ये बताइए। बड़ी ऐड आती है जी, आप यहाँ पर आके फार्म करना चाहते हैं तो हम आपको जो है इमिग्रेशन दिलवा सकते हैं।
फार्मिंग कैटेगरी काफ़ी वाइड कैटेगरी है फार्मिंग, और इसमें आप एज ए फार्म वर्कर हो, अगर आप फार्म में काम करते हो तो आप वर्क परमिट लेके यहाँ आ सकते हो और यहाँ आके आप जॉब कर सकते हो। कोई भी वर्क परमिट जो होता है कनाडा में वो मिनिमम टू इयर्स का होता है।
राइट।
आजकल गवर्नमेंट ने थ्री इयर्स का वर्क परमिट भी अलाउ कर दिया है। एंड जब आपका वर्क परमिट ख़त्म होने लगता है दो साल बाद, तो आप उसको रिन्यू करवा सकते हो। आप दोबारा उसको, आपका एम्प्लॉयर आपको हेल्प कर देता है, if you are a good employee तो आपकी हेल्प करके आपका वर्क परमिट रिन्यू करवा देता है।
नहीं, ये तो वो हुआ जो फार्मर आपको स्पॉन्सर करे, अगर फार्मर चाहता है तो।
जी। जी।
इंडिपेंडेंट जो फार्मिंग वाले लोग यहाँ पर आना चाहते हैं उनका क्या है?
वो that is a different category all together. वो एक है कि आप एम्प्लॉय बन के आना चाहते हो, एक है आप बोलते हो कि जी मैं फार्म ओनर बन के आना चाहता हूँ, एज ए लैंडलॉर्ड बन के आना चाहता हूँ।
राइट,
That is entirely different category. तो उसके अपने क्राइटेरियाज हैं, there are steps to meet those criteria, but वो कैटेगरी ओपन है। हम अच्छा, कैटेगरीज कनाडा में ऐसे रहती हैं कि कभी कैटेगरीज गवर्नमेंट खोल देती हैं जब उनको ज़रूरत पड़ती हैं, कभी कैटेगरीज बंद कर देती हैं।
राइट,
एक दूसरा, अलग अलग प्रोविंस अलग अलग कैटेगरीज खोलती हैं और बंद कर देती हैं।
राइट।
तो जिस समय जो आना चाहता है उस समय कौन सा प्रोग्राम प्रेलेवेंट है जो चल रहा है, हम उसका गाइड करके कर
और किस प्रोविंस में फार्मिंग की ज़रूरत पड़ती है वो डिपेंड करता है।
सकते। वैसे तो सारे इट ऑल डिपेंड्स कि आप ग्रीन हाउस फार्मिंग करना चाहते हो या नॉन ग्रीन हाउस है। जैसे वैंकूवर है एरिया जिसको आप ब्रिटिश कोलंबिया बोलते हैं, वहाँ पे फार्मिंग का सेटअप बड़ा है।
राइट।
फिर आप आ जाओ साथ में अल्बर्टा में भी, Alberta has a big farm lands. सारे ऑल ओवर कनाडा फार्मिंग के प्रोग्राम्स रहते हैं।
नहीं, पर एक्सपीरियंस भी तो होना चाहिए ना आपको, एक्सपीरियंस तो दिखाना पड़ेगा कि मुझे मुझे इतने साल हो गए फार्मिंग करते हुए।
वो आप अनलेस यस जी, वो तो बेसिक क्राइटेरिया है, आपको मीट करना है। अगर आपका जिस फील्ड में एक्सपीरियंस है उसी फील्ड में ही आपको यहाँ जॉब मिलेगी, क्योंकि आपको प्रूव करनी है आपकी एक्सपीरियंस को।
Right।
You are not able to prove your experience कि I am a farmer, तो नहीं हो पाएगा। तो आपका जो भी है, आपकी जो भी एक्सपीरियंस है, वही बेस बनता है आपको यहाँ के वर्क परमिट लेने का।
अच्छा, जो फार्मर आना चाहता है, अपनी फार्मिंग करना चाहता है, तो उसको तो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी ना, ऐसे तो नहीं वो आ सकता, क्योंकि उसको यहाँ पर आके फार्म खरीदनी पड़ेगी।
जी। जी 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 जी
हाँ जी, तो वो दस एकड़ की फार्म भी हो सकती है और सौ एकड़ की भी।
जी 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 वो उसमें बड़ी वाइड कैटेगरी है।
हाँ,
तो सो जितना बड़ा फार्म होता है उतना होता है, प्रोवाइडेड कि वो प्रोविंस ने प्रोग्राम खोल के रखा हो।
अच्छा,
तो ये ऑलमोस्ट इन्वेस्टमेंट कैटेगरी लेवल ही है for farmers, but depends upon कि वो प्रोग्राम खुला हुआ है या नहीं खुला हुआ है।
आप अपना नंबर एक बार फिर बता दें।
हाँ, मेरा नंबर है plus one three zero six six one two double two double three. आप जब भी मेरे को मैसेज डालें, आप अपना नाम और अपना अगर रिज्यूमे हो तो डाल दें, तो I can look into it. फिर मैं आपको टाइम दे के और आपकी क्वेरीज को सॉल्व करूँगा और आप कोशिश करेंगे कि आपका कनाडा आने का सपना पूरा हो।
ये है स्वयं राकेश जी का, my son is PR holder and is working in Toronto since about a year. He is about to be married in December twenty third to Indian girl. How can she get work visa there?
Yes, uh, आपका बेटा जो है वो he can approach us. There are forms, इसको स्पाउजल वीज़ा बोलते हैं कि आपने स्पाउजल वीज़ा कैटेगरी होती है, वो स्पाउजल वीज़ा भरते हो, it takes about four to six months कि आपकी जो बहू होगी वो शादी के बाद यहाँ पे आ जाएगी बेटे के साथ। सो, ये कैटेगरी अलाउड है, it's legitimate, it is as per the law of the land. तो हम आपके बेटे को गाइड कर सकते हैं, हम उनको फॉर्मेलिटीज़ बता सकते हैं और ये आराम से हो जाता है, ये अलाउड है।
और देखिए, शादी आप दिसंबर में कर रहे हैं अपने बेटे की, तो अभी बेटा आपका यहाँ पर है, इनका ऑफिस यहीं पर है, ये उनको कांटेक्ट कर सकते हैं।
और आपकी जो बेटी है, आपने कहा कि उनको वर्क परमिट कैसे मिलेगा? जब वो यहाँ पर एज पी आर आएँगी तो ऑटोमेटिकली वो वर्क कहीं भी कर सकती हैं। उनको वर्क परमिट की कोई ज़रूरत नहीं है, जहाँ तक मुझे, मैं ठीक कह रहा हूँ?
यस जब आप परमानेंट रेजिडेंट हो तो आप यहाँ के बशिंदे हो। आप कहीं भी कुछ भी काम कर सकते हो जॉब करना बिजनेस करना you are open you like resident आप उस कंट्री के बशिंदे हो जैसे हम इंडिया में हैं।
राइट
तो आपको कोई परमिट लेने की ज़रूरत नहीं है बीइंग अ इंडियन सिटीजन तो same is the here even if you are not a citizen of Canada but you are permanent resident तो आप वो जॉब भी कर सकते हो नहीं भी कर सकते हो फ्री भी बैठ सकते हो बिजनेस भी कर सकते हो you are free आपको उसके लिए कोई वर्क परमिट लेने की ज़रूरत नहीं है आपके पास ऑलरेडी परमानेंट रेजिडेंसी है।
राइट अच्छा अब एक बहुत इम्पोर्टेंट सवाल ये है कि जो स्टूडेंट्स <clears throat> अपनी जिस लाइन में वो आए हैं, उस लाइन में जॉब ना करते हुए किसी और लाइन में जॉब करें तो उनका एक्सपीरियंस हो गया साल दो साल का। Can they apply for PR क्योंकि उन्होंने अपनी लाइन, जिस लाइन में वो आए थे, उस लाइन में तो वो वो नौकरी नहीं कर रहे, नौकरी तो किसी और लाइन में कर रहे हैं।
देखो जो स्टूडेंट है ना वो यहाँ आता है पढ़ने के लिए और उसका बैक होम का जो एक्सपीरियंस है वो इरेलीवेंट हो जाता है।
राइट
यहाँ पढ़ने के बाद जो भी वो जॉब करता है वही उसका बेस बनता है परमानेंट रेजिडेंसी लेने के लिए। उसको कैनेडियन एक्सपीरियंस क्लास बोलते हैं हम कि बच्चे ने यहाँ पे काम किया और कहाँ काम किया वो बेस बनता है उसकी परमानेंट रेजिडेंसी का। बैक होम आपको मान लो आप you are engineer back home और यहाँ आके आपको जॉब मिल गई किसी लॉजिस्टिक्स कंपनी में, ठीक है, और आप डिस्पैच देख रहे हो, तो आपका जो पीआर लेने का बेस बनेगा वो यहाँ का बनेगा डिस्पैच का, if you are a student here.
right नहीं, मैं, मेरा मतलब था कि कोई यहाँ पर वो बिजनेस कर, उसको एडमिशन मिली बिजनेस क्लास में, उसने आ, साल दो साल में अपनी एजुकेशन कंप्लीट की, लेकिन वो अपनी लाइन में जॉब नहीं कर रहा,
जी जी, वो उसका कोई रेलेवेंस नहीं है, उसकी कोई रेलेवेंस नहीं है।
उसकी कोई रेलेवेंस नहीं
आप करने आते हो बिजनेस, यहाँ एटी परसेंट बच्चे यहाँ बिजनेस ही पढ़ते हैं, बट कोई भी बिजनेस के बेस पे मोस्ट ऑफ देम की नहीं होती, पर उसका कोई कंडीशन नहीं है गवर्नमेंट ऑफ कनाडा की कि अगर आप स्टडी के साथ सेम जॉब नहीं करोगे आपकी परमानेंट रेजिडेंसी नहीं होगी।
है।
सो ऐसी कोई कंडीशन स्टिपुलेशन नहीं है।
विशाल जी, कोई ऐसा पॉइंट जो हमने नहीं डिस्कस किया, जो पॉइंट डिस्कस किया उसमें तो मैं आपको क्वेश्चन पूछ सकता हूँ, कोई ऐसा मतलब पॉइंट जो हमने नहीं डिस्कस किया वो आप हमारे दर्शकों को बताएँ अगर है कोई।
Uh, मैं तो ये बोलूँगा कि Canada is a big opportunity, it's a land of opportunity. अगर आप आपके पास स्किल्स हैं, कुक हो, ड्राइवर्स हो, नर्सेज हैं, तो आपके पास स्किल है तो आपका चांस है कनाडा में सेटल होने का। You can get a good job and you can settle well, you can have a good life in Canada. तो because ये सारी जो बातें हैं ना केस टू केस होती हैं, हर एक case is a different case in itself. तो I can only suggest you कि you contact us and we'll be pleased to revert you back. हम आपको पूरा गाइड करेंगे कि आपको कैसे वर्क परमिट मिल सकता है, आपको कैसे यहाँ की परमानेंट रेजिडेंसी मिल सकती है। We'll help you from A A to Z. Even यहाँ लैंड करने के बाद भी हाँ, we are we are always helpful. किसी को किसी चीज़ की भी कोई ज़रूरत पड़ती है, नॉलेज की, इंफॉर्मेशन की, तो we don't charge anything for that. So we we are very pleased to help our people, those who are coming from India, Pakistan और हमारे सब कॉन्टिनेंट से जितने भी आते हैं, we are more than glad to welcome them.
Vishal ji telephone, एक मिनट ये सवाल आ गया। I am working in IT since last two years and my CRS score is 300. Is it possible for me to get PR and job in Canada?
Yes, this is a very good question because IT sector की बड़ी डिमांड है कनाडा में और there is a program called tech pathway. आप गूगल करके भी देख सकते हो, टेक्नोलॉजी पाथवे बोलते हैं। जो भी लोग आईटी सेक्टर के हैं उनको यहाँ जॉब भी मिल जाती है। Even if your score is 300 CRS, it is absolutely okay, you are eligible to take up a job here and you will get a permanent residency also. तो आप हमें कांटेक्ट कर लें, हम आपको elaborately we can explain you on this.
ऐसे पढ़े लिखे इनका टेलीफोन नंबर है three zero six six one two double two double three, तीन सौ छः छः सौ बारह बाईस तैंतीस। ऐसे जो पढ़े लिखे इंसान है टेक में, वो तो इंडिपेंडेंट भी मेरा ख्याल है कि क्वालिफाई कर सकते हैं,
जी डॉक्टर साहब, डेफिनेटली गवर्नमेंट ऑफ कनाडा का ना बड़ा एम्फेसिस है आईटी सेक्टर को बढ़ाने का। तो their arms are open for to welcome IT people from IT sectors and employment में भी there are lot of employees जिनको आईटी के लोगों की ज़रूरत है। तो आईटी का एक स्पेशल प्रोग्राम एंड आज की डेट का ये सबसे फास्टेस्ट प्रोग्राम है और हम हमने ये देखा है कि लोग यहाँ पे within a span of four to six months apply करने के बाद यहाँ आ जाते हैं और लैंड ही फर्स्ट डे से ही परमानेंट रेजिडेंट होते हैं।
परमानेंट रजिस्टर्ड होते हैं।
तो this is a fantastic program. I would urge कि जो भी लोग आईटी सेक्टर के साथ रिलेटेड हैं उनके लिए बहुत बड़ी एक अपॉर्चुनिटी है। आप इसको एक्सप्लोर करो, हमसे राब्ता करो, we will be glad to help you.
Telephone.
हमारा नंबर है plus one three zero six six one two double two double three.
अच्छा, एक प्रोग्राम है नैनीस, हाँ जी पिछले पाँच साल पहले तो बड़ा ही पॉपुलर था। उसके बारे में आप बताइए कि नैनीज का जो प्रोग्राम है वो अभी भी है या नहीं?
जी जी नैनी प्रोग्राम एग्जिस्ट करता है बट नैनी उसके लिए there is course होते हैं नैनी के या तो आप ने कोई नर्सिंग की हो या डिप्लोमा किया हो इनके प्रोग्राम्स होते हैं।
हाँ उसकी क्वालिफिकेशंस।
बट ये प्रोग्राम्स होते हैं कई टेंथ के बाद होते हैं कि ट्वेल्थ के बाद प्रोग्राम्स होते हैं। तो प्रेफरेंस उनको होती है जिन्होंने ट्वेल्थ कर रखी है। एक चीज़ मैं व्यूअर्स को बताना चाहता हूँ कि जिन्होंने ट्वेल्थ नहीं की है या इक्विवेलेंसी टू ट्वेल्थ नहीं की है उनको परमानेंट रेजिडेंसी कभी नहीं मिलती कनाडा की। तो कोई भी जो आना चाहता है मेक श्योर कि उसकी ट्वेल्थ ज़रूर हो या टेंथ के बाद अगर आपने कोई आईटीआई किया है डिप्लोमा किया है वो भी रेलेवेंट है। सो this is important. ये प्रोग्राम की लेंथ थोड़ी ज़्यादा है। This program takes more than one year. इसमें आपकी बैक होम इंडिया में इंटरव्यू होती है एम्बेसी में। They really want to evaluate कि आप जाके वहाँ नैनीशिप का काम कर पाओगे या नहीं कर पाओगे। तो उस प्रोसेस में because physical interview involve है तो वो program it takes about two years तो उसमें थोड़ा टाइम ज़्यादा है, प्रोग्राम एग्जिस्ट करता है।
लेकिन नैनी के वहाँ पर कोर्सेज हैं हिंदुस्तान में, वहाँ पर training training
There are courses there are courses there are certain courses in India कि जैसे uh, जैसे जो बच्चे बीएससी नर्सिंग नहीं करते हैं तो वो डिप्लोमा uh, करते हैं। There is one diploma in nursing उसको बोलते हैं। तो उसमें that's also वो भी एलिजिबल है। सो there are programmes, वो आपको क्वालिफिकेशन तो चाहिए चाहिए टू मैच कि आप क्या कर रहे हो। फिर आपका जो एक्सपीरियंस है वो लेजिटिमेट होना चाहिए, वो आप प्रूव करना होगा आपको कि yes you are actually a nanny. फिर आपको आइल्स भी चाहिए। तो ये अगर सारे फैक्टर्स मैच करते हैं तो yes you are eligible to apply for nanny.
कितनी बड़ी इंफॉर्मेशन हम आपको TAG TV पे दे रहे हैं। ये शायद दोबारा ऐसा प्रोग्राम ना हो इन नियर फ्यूचर। तो आज आप ये इनका नंबर नोट कर लें, इनको कांटेक्ट कर लें जितनी जल्दी हो सके। आप इनसे अगर इंटरेस्टेड हैं, इन्होंने कई कैटेगरीज बताई हैं, मैं उसमें से जो इम्पोर्टेंट जो स्टूडेंट्स आना चाहते हैं जी उनके लिए ये है कि ये कांटेक्ट करें इनको यहाँ पर three zero six six one two double two double three. मैं प्लस वन इसलिए नहीं बोल रहा कि हिंदुस्तान में जो जिनके पास फ़ोन है वो हमसे भी एक्सपर्ट है, they know how to go on WhatsApp.
Yes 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 yes
तो ये WhatsApp का नंबर है three zero six six one two double two double three. आप किसी भी तरीके से यहाँ पर जितने भी तरीके हमने डिस्कस किए हैं उसकी अब मैं लास्ट में इनसे शॉर्ट में वो एक एक करके पूछूंगा कि वो तरीके ये दोबारा बता दें कि आप किस तरीके से आ सकते हैं और आप इनको कांटेक्ट कर लें, ये बड़ा इम्पोर्टेंट है। जी, आपने क्वेश्चन पूछे, उनके आपको जवाब मिले। पहले मैं आपका बहुत धन्यवादी हूँ, लेकिन ये प्रोग्राम बहुत इम्पोर्टेंट है, ये याद रखना जो आज हम कर रहे हैं। तो इसलिए एक बार फिर नंबर ये आपको बताएंगे। आप दोबारा सारी कैटेगरीज जो हैं उनको हेडलाइंस में जी ज़रा सबको बताएं।
जैसे डॉक्टर साहब ने बोला है, एक तो फेडरल स्किल ट्रेड प्रोग्राम होता है जिसमें आप ट्रेड में आते हो। यहाँ पे ट्रेड मीन्स कोई भी काम जो हाथ से होने वाला होता है, इलेक्ट्रीशियन है, प्लम्बिंग है, कारपेंटरिंग है, फार्मर है, कुक्स हैं। एक होता है फेडरल स्किल वर्कर। वर्कर्स में जो प्रोग्राम होते हैं उसमें आप सुपरवाइज़र हो, आप कोई रिटेल शॉप में काम कर रहे हो, तो आप लाइक इवन अगर आप कोई बिजनेस चला रहे हो वो भी एक रिटेल ही है। तो एक तो ये कैटेगरी होगी। एक फिर कैटेगरी हो जाती है इन्वेस्टमेंट कैटेगरी, तो दैट्स एंटायरली डिफरेंट कैटेगरी। उसमें भी दो चीज़ें, एक तो इन्वेस्टमेंट कैटेगरी है जिसमें आपको अगर जीटीए के अंदर टोरंटो रीजन में अगर आप इन्वेस्ट करते हो जीटीए के अंदर तो हाफ अ मिलियन की इन्वेस्टमेंट होती है, और अगर आप आउटसाइड जीटीए करते हो तो वन मिलियन की इन्वेस्टमेंट होती है।
अच्छा, ये बात करें ओंटारियो की, यहाँ पर दस और प्रोविंसेस हैं जिसमें डिफरेंट डिफरेंट इन्वेस्टमेंट है।
जी जी
हाँ जी, मेरा ख्याल है Prince Edward Island, Nova Scotia वहाँ पर कम है बहुत।
जी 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 हाँ
हाँ जी, तो मतलब हम बता दें कि यहाँ पर दस प्रोविंसेस हैं और ज़रूरी नहीं है आप ओंटारियो ही समझें, इतने खूबसूरत जो हैं वो प्रोविंसेस हैं, Prince Edward Island, Nova Scotia, इधर ब्रिटिश कोलंबिया, तो आप सोच सकते हैं इनके बारे में।
जी।
लेकिन उसके बारे में जानने के लिए आप इनको कांटेक्ट करना बड़ा ज़रूरी है। आप टेलीफोन एक बार फिर
हाँ, हमारा नंबर है plus one three zero six six one two double two double three. आप जब भी हमें राब्ता करें एक मैसेज छोड़ दें व्हाट्सएप पे, और अपना अगर हो सकता है अपना रिज्यूमे भी डाल दें। We can go through the resume and then we can speak to you. हम आपको स्पेशल टाइम देंगे and this is all free of cost, we don't charge anything for these services.
तीन सौ छः छः सौ बारह बाईस तैंतीस इनका नंबर है, सो प्लीज़ कांटेक्ट देम। हाँ जी, तो अभी बाकी की और कैटेगरी रह गई, सॉरी बीच में मैंने।
नहीं नहीं, तो एक तो हमने जैसे किया कि इन्वेस्टमेंट कैटेगरी में एक तो आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, एक वो प्रोग्राम होता है, और एक है स्टार्टअप वीज़ा। ये वो कैटेगरी है जिसमें आप कहीं जॉब नहीं कर रहे हो, आप एक बिजनेसमैन हो।
तो दो किस्म के एक तरह से प्रोग्राम मैंने बता दिए, एक उनके लिए जो बिजनेसमैन है और एक उनके लिए जो बिजनेस नहीं करते, काम कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं।
राइट
थर्ड आ जाता है कि आप आना चाहते हो एज ए स्टूडेंट।
राइट
तो स्टूडेंट्स के लिए it's all together different है। स्टूडेंट्स के लिए मैं एक चीज़ मशवरा आजकल देता हूँ, तो वो ये है कि अगर मान लो आपके बच्चे हैं और वो प्लस टू कर ली है और आप चाहते हो कि वो कनाडा आएँ, तो क्योंकि जो बच्चा प्लस टू का होता है उसकी एज मात्र he is less than eighteen years, तो आ, मैं ये सजेस्ट करता हूँ कि आपका अगर आप अपने बच्चे को यहाँ भेजना चाहते हैं, आप अपना रिज्यूमे भी हमारे साथ शेयर करें। हो सकता है आपके लिए भी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हो। और अगर आप इस कंट्री में आ जाते हैं और आपका बच्चा 22 साल से छोटा है, तो अगर आप परमानेंट रेजिडेंट हो जाते हो तो आपकी सारी फैमिली परमानेंट रेजिडेंट हो जाती है। उसका एडवांटेज ये होता है कि बच्चों की पढ़ाई यहाँ पे ट्वेल्थ तक एब्सोल्युटली फ्री है, गवर्नमेंट एक भी पैसा आपसे चार्ज नहीं करती है। और उसके बाद अगर आप कॉलेज यूनिवर्सिटी में जाते हो एज ए परमानेंट रेजिडेंट, तो आपकी जो फीस है वो ऑलमोस्ट वन फोर्थ से वन फिफ्थ होती है। फॉर एग्जांपल, अगर बच्चा यहाँ से इंडिया से पढ़ने आता है, यहाँ पे दो साल का कोर्स लेता है, तो उसकी फ़ीस सेमेस्टर की मान लो आठ से दस हज़ार है, तो जो लोकल बच्चा है, जो परमानेंट रेजिडेंट है, उसकी फ़ीस दो से तीन हज़ार डॉलर है। सो पेरेंट्स इस हिसाब से इनके लिए मैं इस मैं बात बता रहा हूँ कि आप खुद भी परमानेंट रेजिडेंसी ले सकते हो कि आपके जो बच्चे हैं वो सारे परमानेंट रेजिडेंस हो जाएंगे, ट्वेल्थ तक की उनकी पढ़ाई फ्री होगी और आगे भी यूनिवर्सिटीज़ में जाएंगे तो उनकी फ़ीस वन फोर्थ या वन फिफ्थ होगी। तो पेरेंट्स अपने रिज्यूमेज हमारे साथ शेयर करेंगे तो we'll be glad to help them.
Lytoimmigration का नंबर आप नोट कर लीजिए, बड़ा इम्पोर्टेंट है। हम आपको बहुत बार बताते हैं। आज विशाल जी आए हैं, हो सकता है कि अगले साल दो साल ऐसी कोई और इंटरव्यू ना हो, लेकिन ये नंबर आप नोट कर लें, तीन सौ छः छः सौ बारह बाईस तैंतीस, three zero six six one two double two double three. ये कैटेगरीज जो हैं इन्होंने आपको बताई हैं। आप उन कैटेगरीज में किसी में भी अगर ये समझते हैं कि आप क्वालिफाई होते हैं तो आप इनके कांटेक्ट करिए, ये आपको फ्री एडवाइस देंगे, फ्री आपसे बात करेंगे और आपके यहाँ पर आने के बाद भी ये आपको हेल्प करेंगे। इतनी बड़ी बात इन्होंने कही है कि अगर आपका बेटा या बेटी यहाँ पर पढ़ने के लिए आ रहे हैं तो उसमें आप भी अपना रिज्यूमे भेजिए, हो सकता है कि आप भी यहाँ पर लैंड कर सकें। ये बहुत इम्पोर्टेंट है, ये मुझे भी नहीं पता था, तो इन्होंने बताया। ये जो पॉइंट है इसको ज़रा एक बार आप दोबारा, क्योंकि यहाँ स्टूडेंट्स बहुत आ रहे हैं।
मैं डॉक्टर साहब देखो, हमने क्या ऑब्जर्व किया है, बड़ा नेचुरल है। एक पेरेंट्स अपने बच्चों को क्यों भेजते हैं यहाँ पे?
पढ़ाई के अलावा वो चाहते हैं कि वो यहाँ सेटल हो जाएं, अपनी लाइफ बना लें।
राइट।
बच्चे आते हैं, तीन चार पाँच साल के बाद उनकी परमानेंट रेजिडेंसी भी हो जाती है, उसके बाद वो शादी करते हैं, फिर अल्टीमेटली तब तक उनके पेरेंट्स बड़े हो जाते हैं, फिर लेटर ऑन पेरेंट्स सोचते हैं कि हम भी बेटे के पास जाके रहें, तो अल्टीमेटली फिर फैमिली यहीं आने की कोशिश करती है। तो हम इस प्रोसेस को रिवर्स कर रहे हैं।
अच्छा, वो जो वो जब पीआर वाला यहाँ अप्लाई करता है और उसमें तीन चार साल पेरेंट्स की, आजकल पेरेंट्स को बुलाने के लिए यहाँ पर मैंने सुना लॉटरी सिस्टम है, जो आगे दो साल में आदमी आ सकते थे, अब आठ आठ दस दस साल लग जाते हैं।
जी। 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 वो मैं एक्सप्लेन करता हूँ डॉक्टर साहब, उसमें क्या है कि अगर आप परमानेंट रेजिडेंट हो इस कंट्री के, मान लो आपका बेटा आया इंडिया से और वो परमानेंट रेजिडेंट हो गया, परमानेंट रेजिडेंट होने के बाद एटलीस्ट दो साल की उसकी टैक्स रिटर्न्स होनी चाहिए, इतनी होनी चाहिए कि वो ये प्रूव कर दे कि अगर उसके पेरेंट्स यहाँ आते हैं वो उनको संभाल सकता है। तो उसमें एक कैटेगरी है, वो हम डिफाइन कर देंगे, आप गूगल भी कर सकते हो कि अगर आप और आपकी वाइफ हैं यहाँ रह रहे हैं और आपने अपने पेरेंट्स को बुलाना है, मतलब आप चार जने हो जाओगे, तो आपके पास एटलीस्ट सिक्सटी सेवेंटी थाउजेंड होना चाहिए। अगर आपका एक बच्चा है तो आपको सत्तर से अस्सी हज़ार डॉलर होना चाहिए। तो ये कैटेगरी है। तो अगर आप उस चीज़ को मीट करते हो, दो साल की आपकी इनकम टैक्स रिटर्न में आप प्रूव करते हो कि आपके पास इतनी अर्निंग्स हैं annually, then there is a process कि एक लॉटरी सिस्टम है जिसमें आप अपने पेरेंट्स का डाल देते हो, वो हर साल बीस हज़ार फाइल पिक करते हैं, एट रैंडम पिक करते हैं, और उसमें से अगर आपकी पेरेंट्स की अगर आ जाती है तो आपके पेरेंट्स को भी परमानेंट रेजिडेंसी मिल जाती है। नहीं तो there is another thing, parents यहाँ पे आ सकते हैं सुपर वीज़ा पे।
राइट।
एक तो वीज़ा होता है जो कि अब आप यहाँ आते हो एज ए टूरिस्ट और छः महीने से ज़्यादा आपको अगर रुकना है तो आपको एक इंटीमेशन देना पड़ता है, तो they may allow you another three four six months.
राइट
एक सुपर वीज़ा होता है जिनके लोग, जिनके बच्चे यहाँ पे परमानेंट रेजिडेंट है, वो अपने पेरेंट्स को बुला सकते हैं। उसमें आप 10 साल तक आपका सुपर वीज़ा लग जाता है, फाइव टू टेन ईयर्स का।
राइट।
तो आप कॉन्टीन्यूसली फाइव टू टेन ईयर्स आप यहाँ रुक सकते हो। तो आपको ये नहीं कि हर छः महीने के बाद इंटीमेशन देनी है कि मेरे को और रुकने का मोहलत दी जाए। उसमें बस एक ही चीज़ होती है कि उनके पास परमानेंट रेजिडेंसी वाले राइट्स नहीं होते हैं, दे कैनॉट वर्क, और वो मेडिकल भी कवर्ड नहीं होता है। तो उसके लिए इंश्योरेंसेज हैं, आपके पेरेंट्स आते हैं, आप इंश्योरेंस करवा लो तो they can lead. या सभी लोग इसी तरह ही आते हैं।
क्या जो पेरेंट्स यहाँ आते हैं उनका विद इन कनाडा फिर इमिग्रेशन अप्लाई हो सकती है?
आ, उनके बच्चों के बेस पे हो सकता है, बट अगर पेरेंट्स आते हैं, अगर वो क्वालिफाई करते हैं तो अगर उनके पास कोई ऐसा काम मिल जाता है, उनको कोई एम्प्लॉयर रख लेता है उनको और उनको हेल्प कर दे उनकी परमानेंट रेजिडेंसी के लिए थ्रू एलएमआईए प्रोसेस, फिर वो भी हो सकता है।
इससे पहले कि हम प्रोग्राम ख़त्म करें, हम आखिर में फिर इनको, इनका नंबर आपको बता देते हैं, lytoimmigration. आप ज़रूर इनको कांटेक्ट करें अगर आप इंटरेस्टेड हैं कनाडा की immigration में, जो कि बहुत डिफरेंट तरीक़ों से आप यहाँ पर आ सकते हैं। Three zero six six one two double two double three आप इनको मैसेज भेजें और ये आपको बताएंगे कि आप कब इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तीन सौ छः छः सौ बारह बाईस तैंतीस। विशाल जी, आखिर में आप लोग क्या कहना चाहते हैं दर्शकों को? ये आपके ही दर्शक हैं।
हाँ, एक तो मैं आपके दर्शकों को बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ कि आप मेरे से पिछले एक साल से कांटेक्ट करते हैं और हम कोशिश करते हैं कि आपकी हर एक इंफॉर्मेशन का जवाब दें। तो आप ये ऐसा प्यार बना के रखें हमारे साथ। एंड जो भी नए लोग हमसे कोई इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो मैं ये एडवाइस करूँगा जी, आप अपनी डिटेल्स एक बारी व्हाट्सएप पे शेयर कर लें और हम स्पेशल टाइम निकाल के आपसे बात करेंगे, आपसे राब्ता करेंगे और आपको पूरा गाइड करेंगे कि क्या बेस्ट तरीका हो सकता है कि आप कनाडा में आएँ और आपकी ड्रीम्स पूरी हों।
वो भी फ्री।
हाँ, वो हमारी पूरी ये सब फ्री रहती है, कंसल्टेशन फ्री है, we don't charge anything, it's all free and we are more than glad to welcome our people from India, Pakistan. हमारे सब कॉन्टिनेंट के लोग आते हैं तो हमें बहुत खुशी होती है कि हम उनको गाइड करें।
आखिर में नंबर एक बार फिर।
हाँ, हमारा नंबर है plus one three zero six six one two double two double three. ये व्हाट्सएप नंबर है, आप इस पर अपना मैसेज छोड़ सकते हैं और हम आपको रिवर्ट बैक कर दिया करेंगे।
तीन सौ छः छः सौ बारह बाईस तैंतीस। विशाल जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपने आज हमारे दर्शकों को बहुत एजुकेट किया। I hope they will take the benefit of it. All those who are interested, please contact Saini ji, lytoimmigration. Number हमने आपको कई बार बता दिया, आप इनको कांटेक्ट करिए। नंबर एक बार फिर मैं बता देता हूँ, तीन सौ छः छः सौ बारह बाईस तैंतीस, three zero six six one two double two double three. Programme देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैंने आपको कई बार कहा है और रिक्वेस्ट की है कि प्लीज़ TAG TV के प्रोग्राम को कोई बिजनेसमैन सपोर्ट नहीं करता। ये सेल्फ टीवी प्रोग्राम है और अपने आप में एक ही अकेला ऐसा प्रोग्राम है जो किसी भी चीज़ से इन्फ्लुएंस नहीं होता। तो आप इनकी मदद कर सकते हैं फाइनेंशियली भी, जितना भी आप कर सकते हैं, आपको पता ही है, नीचे सब आप you know it very well. लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि आप इसके सब्सक्राइबर, मैं हमेशा कहता हूँ, एक मिलियन तक लेके जाइए। ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। एक छोटे छोटे मैंने देखता हूँ हिंदुस्तान में जो कि आपको खाना दिखाते हैं कि ये देखिए ये खाना यहाँ पर कैसा बनता है, मैं खा के आपको बताता हूँ। वो ट्रैवल करते हैं, हाँ जी, दिल्ली से कलकत्ता तक। उन लोगों को आपने मिलियन मिलियन जो है वो सब्सक्राइब कर दिया। So please tell your friends, tell your relatives to go to YouTube and definitely subscribe, subscribe, subscribe. इन्हीं शब्दों के साथ मैं आपका बहुत धन्यवाद करता हूँ। Wish you all the best. See you next Friday.
Subscribe Tag TV YouTube channel and press the notification button.